नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपनी YouTube channel quality content studio पर। तो दोस्तों हम स्टार्ट कर रहे हैं दिल्ली सल्तनत के अंतिम वंश लोदी वंश को, और लोदी वंश के दोस्तों अंतर्गत पढ़ेंगे आज हम लोग बहलोल लोदी के संबंध में। दोस्तों दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत टोटल पांच वंश आते हैं, जिसमें प्रथम वंश गुलाम वंश, फिर खिलजी वंश, तुगलक वंश, सैयद वंश। सैय्यद वंश के बाद दिल्ली सल्तनत का अंतिम वंश माना जाता है लोदी वंश। लोदी वंश के शासकों ने दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत चौदह सौ इक्यावन से लेकर पंद्रह सौ छब्बीस तक शासन किया था। इसके प्रथम शासक यानी इसके संस्थापक बहलोल लोदी हैं। इन्होंने लोदी वंश के अंतर्गत चौदह सौ इक्यावन से लेकर चौदह सौ नवासी तक शासन किया है। तो इन्हीं के संबंध में हम लोग जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। चूंकि दोस्तों हम लोग लोदी वंश को स्टार्ट कर रहे हैं तो लोदी वंश से संबंधित कुछ पॉइंट हैं एग्जाम में जो अक्सर पूछे जाते हैं। जैसा कि दोस्तों लोदी वंश के शासकों को प्रथम अफगानी शासक कहा जाता है। क्योंकि दोस्तों ये अफगान जाति से बिलोंग करते थे, इसलिए इन्हें प्रथम अफगानी शासक के नाम से भी जाना जाता है। लोदी वंश के अंतर्गत दोस्तों तीन शासक हमें देखने को मिलेंगे। इनके प्रथम शासक माने जाते हैं बहलोल लोदी, जिनके संबंध में आज हम लोग पढ़ेंगे। इन्होंने चौदह सौ इक्यावन से लेकर चौदह सौ नवासी तक शासन किया है। दूसरे शासक माने जाते हैं दोस्तों सिकंदर लोदी। सिकंदर लोदी ने चौदह सौ नवासी से लेकर पंद्रह सौ सत्रह तक शासन किया था, जो इस वंश के सबसे प्रतापी एवं योग्य शासक माने जाते हैं। इनको हम नेक्स्ट की वीडियो में पढ़ेंगे। इसके तीसरे शासक माने जाते हैं दोस्तों इब्राहिम लोदी, और इब्राहिम लोदी ने दोस्तों पंद्रह सौ सत्रह से लेकर पंद्रह सौ छब्बीस तक शासन किया था, जो इस वंश के अंतिम शासक माने जाते हैं। तो आइए दोस्तों सबसे पहले जानते हैं हम लोग बहलोल लोदी के संबंध में। बात करें दोस्तों बहलोल लोदी, तो बहलोल लोदी से संबंधित कुछ पॉइंट हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, जो हमने नोट किए हैं। जैसा कि दोस्तों सैयद वंश के अंतिम शासक माने जाते हैं आराम शाह। आराम शाह के शासनकाल में दोस्तों दिल्ली की व्यवस्था बहुत खराब हो गई थी। परिणाम यह हुआ कि आराम शाह दिल्ली के प्रशासन को चलाने में असमर्थ रहे और दिल्ली की जो जनता थी वो भी बगावत करने लगी थी। इसी कारण दोस्तों जनता के बगावत के कारण आराम शाह दिल्ली के पद को त्याग कर बदायूं चले जाते हैं। और बदायूं जाने के बाद दोस्तों दिल्ली का जो राजपाट था वो खाली हो जाता है। इसी का फायदा उठाकर दोस्तों बहलोल लोदी दिल्ली में अपना राजाभिषेक करवाता है और दिल्ली का सुल्तान बनता है। इस प्रकार दोस्तों लोदी वंश की स्थापना होती है। बहलोल लोदी ने दोस्तों लोदी वंश की नींव डाली थी।
बहलोल लोदी ने दोस्तों एक उपाधि धारण की थी जो अक्सर एग्जाम में पूछी जाती है। वो उपाधि थी बहलोल शाह गाजी की। तो बहलोल शाह गाजी की उपाधि बहलोल लोदी ने धारण की थी। इसके अलावा दोस्तों बहलोल लोदी प्रथम अफगान शासक माना जाता है जिसने पहली बार जौनपुर को दिल्ली सल्तनत में मिलाया था। अर्थात दिल्ली सल्तनत के साम्राज्य में जौनपुर को शामिल करने वाला प्रथम शासक कौन माना जाता है? तो बहलोल लोदी ही माना जाता है। बहलोल लोदी ने दोस्तों अपने नाम के ही बहलोली नामक सिक्के भी जारी किए थे जो अकबर के शासनकाल तक विनिमय का माध्यम बने रहे थे। तो दोस्तों यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि किसके द्वारा चलाए गए सिक्के अकबर के शासनकाल तक विनिमय का माध्यम बने रहे? तो दोस्तों वो थे बहलोल लोदी द्वारा चलाए गए सिक्के जिनका नाम बहलोली था। और दोस्तों अंत में चौदह सौ नवासी ईस्वी में ग्वालियर अभियान से वापस आते समय बहलोल लोदी की मृत्यु हो जाती है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। इस वीडियो कंटेंट की PDF आप फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक take care and good bye.